Hello friends, welcome to Definite IS तो आज हम लोग Current Affairs continue करेंगे चलिए शुरू करते हैं नासा ने पहली बार किस महिला को Space Flight Program का प्रमुख नियुक्त किया है इसका आंसर है Kathy Luters अगला देखते हैं Oil India Limited का बागजान तेल का कुवां किस राज्य में स्थित है इसका आंसर है Assam महा सागरों के गहरे बिंदूओं तक पहुँचने वाली पहली महिला कौन बनी इसका आंसर है Kathy Sullivan उत्राखन राज्य में किस स्थान पर सरकार द्वारा जाव विविधता पार्क खोला गया है इसका आंसर है Haldwani अगला देखते हैं International Day of Family Remittance 2020 का विशय क्या है इसका आंसर है प्रेशक एक जीवन रेखा है अगला देखते हैं किस राज्य सरकार ने मेगा शाक्षनिक परिसरों की स्थापना की घोशना की है इसका आंसर है Odisha भारतिय मूल की अमरीकी Military Academy से graduate होने वाली पहली महिला सिख कौन है इसका जवाब है अनमोल नारंग अगला देखते हैं उर्जित पतेल को किसका चैर्मेन नियुक्त किया गया है इसका आंसर है National Institute of Public Finance and Policy BS6 वाहनों पर किस रंग का स्टिकर लगाना अनिवार्य किया गया है इसका आंसर है हरा अगला देखते हैं किसे Madam of the Order of Australia Award से सम्मानित किया गया है इसका जवाब है शोभा शेखर किस देश ने अपना पहला कोल एक्सचेंज प्राप्त करने की गोशना की है इसका आंसर है भारत अगला देखते हैं विश्व प्रतियायन दिवस कब मनाया गया इसका आंसर है 9 जून नबार्ड यानि National Bank for Agriculture and Rural Development की निवेश शाखा नाब वेंचर्ज ने अपना पहला निवेश किस ग्रामीन फिटनेक स्टार्टप में किया है इसका जवाब है जै किसान अगला देखते हैं सैयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशर द्वारा हर साल कितने गैर स्थाई सदस्य चुने जाते हैं इसका आंसर है 5 कहां 50 फीट की हनुमान जी की प्रतिमा स्थापित की गई है इसका आंसर है डेलावेर में अगला देखते हैं मचली की एक नई प्रजाती कहां पाई गई है इसका आंसर है अरुनाचल प्रदेश और इस प्रजाती का नाम है अगला किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा प्लाटफॉर्म बनाया जा रहा है इसका आंसर है करनाटक किस राज्य सरकार ने घर-घर निगरानी मोबाईल आप लॉंच किया है इसका आंसर है पंजाब अगला देखते हैं प्रधान मंत्री भारतिय जन आउशदी परियोजना का क्रियानवियन किस केंद्रिय मंत्राले द्वारा किया जा रहा है इसका आंसर है रसायन और उर्वक मंत्राले किसने कोविड-19 से बचने के लिए अनन्या फॉर्मुलेशन तैयार किया गया है इसका जवाब है D.I.A.T. अगला देखते हैं किसे ओडिशा हाई कोट का न्यायाधीश नियुक्त किया गया है इसका आंसर है सावित्री राठो मैं 2020 में मासिक थोक मूल्य सूच कांक यानि की WPI के आधार पर मुद्रा स्फीती की वार्शिक दर क्या है इसका आंसर है माइनस 3.21% जम्मु कश्मीर उच न्यायाले की मुख्य न्यायाधीश किसे बनाया गया है इसका जवाब है जावेद इकबाल वानी अगला सवाल अथलीट गोमती मारी मुथू पर कितनी साल का प्रतिबंद लगाया गया है इसका आंसर है 4 साल अगला देखते हैं शम्मु एस कुमारन को किस देश में भारत का नया राज़दूद नियुक्त किया गया है इसका आंसर है फिलिपीन्स दूसरा खाद्य सुरक्षा सूचकांक किस ने जारी किया है इसका आंसर है FSSAI यानि कि भारतिय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरन अगला देखते हैं खाद्य सुरक्षा सूचकांक में कौन सा राज़य में सबसे ऊपर शीर्ष रहा इसका आंसर है गुजरात अगस्ट 2019 के बाद कौन सी वित्य संस्था हाउजिंग फाइनांस कमपेनियों की नियामक है इसका आंसर है RBI यानि की भारतिय रिजर्व बैंक विश्व बाल श्रम निशेध दिवस कब मनाया गया इसका आंसर है 12 जून अगला देखते हैं किस राज्य सरकार ने कक्षा 5 तक के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लास पर प्रतिबंद लगा दिया है इसका आंसर है करनाटक किस भारतिय राज्य ने I-Flows नाम से एक एकी कृत बाढ़ चेताबनी प्रणाली शुरू की है इसका आंसर है महाराष्ट्र स्कूली बच्चों के लिए E-Learning Content का प्रसारन करने के लिए राश्य शाक्षिक अनुसंधान और प्रशिक छंड परिशद ने किसके साथ MOU किया है इसका आंसर है Rotary India IDBI Bank के नए निदेशक कौन है इसका आंसर है अंशुमन शर्मा अगला सवाल स्वतंत्रता सेनानियों के कल्यान के लिए गठित समिती के अध्यक्ष कौन है इसका आंसर है G. किशन रेड़ी अगला देखते हैं भारतिय रिजर्व बैंक द्वारा नीजी बैंक शेयर धारिता मान डंडो की समिक्षा करने के लिए किसकी अध्यक्षता में वर्किंग ग्रूप का गठन किया गया इसका आंसर है P. क. मोहंती अगला देखते हैं जर्मी क्लीन नामक सानिटाइजर चैमबर किसने विक्सित किया है इसका आंसर है DR. डियों ने किया है अगला देखते हैं अठारा जून को प्रती वर्ष किस दिवस के रूप में मनाया जाता है इसका आंसर है Autistic Pride Day अगला देखते हैं US FDA ने किस दवा पर से एमर्जेंसी टाग हटा दिया है इसका आंसर है Hydrochloroquine अगला सवाल पहली बार double stack container 10 सफलता पूर्वक चलाकर किस देश ने इतिहास रचा है इसका जवाब है भारत सहकार मित्र योजना का शुभारम किस ने किया है इसका आंसर है नरेंदर सिंग तोमर ने किया है छात्रावासों के लिए ISO प्रमान पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है इसका जवाब है ओडेशा किस राज्य सरकार ने हजार पानी बोर निर्मान करने की घोशना की है इसका आंसर हरियाना अगला सवाल भारत के अलावा किन अन्य देशों को संयुक्त राश्ट्र सुरक्षा परिश्रत के अस्थाई सदस्य के रूप में चुना गया है इसका जवाब है आयरलैंड, मेक्सिको और नॉर्वे किस ने जर्मी बैर नामक एक डिवाइस लॉंच किया है इसका आंसर है जी किशन रेडी अगला सवाल लोनार जील में पानी का रंग बदलकर गुलाबी हो चुका है यह किस राज्य में है इसका आंसर है महराश्ट्र इस्तिमाल किये गए मास्क को डिस्पोजल करने के लिए बिन 19 कहां लॉंच किया गया है इसका जवाब है केरल अगला सवाल किस देश ने खुद को कुरोना वाइरस मुक्त घोशित किया है इसका आंसर है न्यूजीलेंड अगला सवाल किस राज्य सरकार ने जनगन्ना, चेदोडू, योजना की घोशना की है इसका आंसर है आंधर प्रदेश राश्ट्रिय सूचना केंद्र ने फाइलों के सही रख रखाओ के लिए किस आप्लिकेशन को विक्सित किया है इसका जवाब है E-Office भारत में ACI शेरों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धी हुई है इसका आंसर है 26% भारत को आठवी बार किसका अस्थाई सदस्य चुना गया है इसका आंसर है विश्वि सुरक्षा परिशद अगला सवाल देखते हैं भारत ने बिजली सहेलियों के लिए किस देश से MOU हस्ताक्षर किये है इसका जवाब है डेनमार्क अंतर राष्ट्रिय भारोत तलन महासंग ने किस भारतिय वेट लिफ्टर पर लगाए गये डोपिंग के आरोपो को वापस ले लिया है इसका आंसर है संजीता चानू अगला सवाल देखते हैं किस संगठन ने e-governance को बहतर बनाने के लिए 500 से अधिक कार्यालों में e-office application लॉंच किया है इसका जवाब है CBIC यानि की केंद्रिय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड किस राजय सरकार ने नौकरी पोर्टर लॉंच किया है इसका आंसर है पश्चिम बंगाल अगला देखते हैं वर्डर ब्रेमन को हराकर किस फुटबॉल टीम ने लगातार आठवी बार बुंडेस लीगा का खिताब अपने नाम किया है इसका आंसर है ब्रायन म्यूनिक अगला सवाल सेंट्रल रेल्वे ने यात्रियों की स्क्रीनिंग के लिए कौन सा रोबोट तैनात किया है इसका आंसर है काप्टेन अर्जुन फीफा रांकिंग में कौन शेर्ष पर है इसका आंसर है बेल्जियम अगला देखते हैं अटॉर्णी जेनरल के के वेडु गोपाल का कार्या काल कितने साल तक बढ़ाया गया है इसका आंसर है एक साल अगला ब्रादकास्ट एंजिनियरिंग कंसल्टेंस इंडिया लिमिटेड किस मंत्राले के तहत एक सार्वजनिक उद्यम है इसका आंसर है सूचना और प्रसारन मंत्राले कौन सा देश ग्लोबल पार्टनर्शिप और आर्टिफीशल इंटेलिजन्स में संस्थापक सदस्य के रूप में शामिल हुआ है इसका आंसर है भारत अगला देखते हैं किस राज्य सरकार ने निवेश के लिए एक नोडल एजनसी की स्थापना की है इसका जवाब है उत्तर प्रदेश कारगो इंटरनाशनल का ब्रैंड एम्बैसेडर किसे बनाया गया है इसका आंसर है सोनू सूध अगला सवाल देखते हैं गौ हत्या के लिए कारवास और जुर्माने से संबंधित अध्यादेश को किस राज्य ने मंजूरी दे दी है इसका जवाब है उत्तर प्रदेश चुनाव आयोग के किस प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है इसका आंसर है 65 से अधिक उम्र एवं दिव्यांग नागरिक को घर बैठे बैलट पेपर से वोट देने का अधिकार अगला देखते हैं सरकार ने किस समझोते के तहत विदेशी जीवित प्रजातियों के आयात के लिए सलाह जारी की है इसका आंसर है Sights FIFA के द्वारा जून की जारी फुटबॉल वर्ल्ड रांकिंग में किस टीम को प्रथम स्थान दिया गया है इसका आंसर है France केंद्र सरकार ने किस नाम से हेल्थ केर सप्लाई चेन पोर्टर लॉंच किया है इसका आंसर है आरोग्यपत अगला सवाल देखते हैं 19 जून को प्रती वर्ष विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जाता है इसका आंसर है विश्व एथिनिक दिवस विश्व प्रतीस पर धात्मक्ता सूच कांक 2020 में भारत का रांक क्या है इसका आंसर है 43 भारती रेल्वे ने चीन को दिये गए किस कॉंट्राक्ट को रद कर दिया है इसका आंसर है Eastern Fret Corridor Project अगला देखते हैं बास के आयात पर सीमा शुल्क बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया है इसका जवाब है 25% किसे 2020 विश्व खाद्य पुरसकार से समानित किया गया है इसका जवाब है रतनलाल अगला सवाल देखते हैं हिमाचल प्रदेश के के बीच किन दो मसालों का उत्पादन बढ़ाने के लिए साजेधारी हुई है इसका आंसर है हींग और केसर अगला सवाल बिहार खादी का ब्रैंड एमबासेडर किसे बनाया गया है इसका आंसर है पंकच त्रिपाठी वित्त मंत्राले द्वारा अधिसूचित लगू उद्योग विकास बैंक सिडबी के नए निदेशक किसे नियुक्त किया गया है इसका आंसर है देवेंद्र कुमार अगला देखते हैं दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट बनाने की जिम्मदारी किस कंपनी को दिया गया है इसका जवाब है अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड फिच रेटिंग के अनुसार वित्यव वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी व्रिधी दर कितनी रहने का अनुमान है इसका आंसर है 9.5 प्रतिशत अगला सवाल विश्व रक्त दाता दिवस कब मनाया गया इसका आंसर है 14 जून अगला देखते हैं किस बैंक ने सालरी खाता ग्राहकों के लिए इंस्टा फ्लेक्सी कैश शुरू किया है इसका आंसर है ICICI बैंक ने तामिल नाडू सरकार ने क्वेंबटोर शहर का नाम बदल कर क्या रखा है इसका आंसर है कोयम पुत्तूर किस राज्य के पुलिस ने महिलाओं के लिए स्तृ कारिक्रम शुरू की है इसका आंसर है हाइद्राबाद किस राज ने बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुवात की है इसका आंसर है उत्तर प्रदेश किस राज ने ट्रू नैट मशीनों को कमिशन किया है इसका जवाब है उत्तर प्रदेश अगला सवाल देखते हैं NASA Distinguished Service Medal से किसे सम्मानित किया गया है इसका आंसर है रंजीत कुमार किस राज सरकार ने पंचवटी योजना की शुरुवात की है इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश वार्शिक विश्व प्रतिस परधात्मक्ता सूच कांक रैंकिंग में किस देश को शीष स्थान प्राप्त हुआ है इसका आंसर है सिंगपूर अगला देखते हैं किस देश ने कोरोना संक्रिमित लोगों के इलाज के लिए प्लाजमा की ऑनलाइन उपलब्धता शुरू की है इसका जवाब है बांगला देश मरसर के 2020 कॉस्ट ओफ लिविंग सर्वे के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा घोशित किया गया है इसका जवाब है मुंबई इसका जवाब है